नमस्कार आप देख रहे हैं लाइब सिटिज मैं हूँ आपके साथ इंद्रमौन जहानाबाद से इस वक्त बरी खबर आ रही है जहानाबाद की सीट पर जो सुबह से लगाता और सुरेंद्रियादब आगे चल रहेते अब जो खबर निकल कर सामने आ रही है उसमें चंदेश सीटों में से दो सीटें ऐसी है जिस पर जहानाबाद और पाठली पुत्रा की सीट जिस पर आरजेडी के कैंडिडेट आगे चल रहे हैं लेकिन अब उन में से 40 का जो 38 सीटे थी उसे आप उन 40 कर लिजिए क्योंकि जहानाबाद की सीट पर से आरजेडी के कैंडिडेट आगे चल रहे हैं सीट पर अरुन कुमार भी चुना लर रहे थे ऐसा कहा जा रहा था कि रास्टे समता पाठी स्ट्रेकुलर की तरब से उन्होंने चुना लरा और ये कहा जा रहा था कि भूमियारों के नेता के तौर पर इज्यत बचाने के लिए वो जहानाबाद के मैदा पर प्राद में उत्रे है लेकिन अइसा लग रहा है कि जहानाबाद के भूमियारों ने उन पर भरोसा नहीं जता आया है जेड यू के उपर भरोसा जताया है और जेड यू के कैंडिडेट चंदेश्वर प्रसाद चंद्रबंसी पहली बार जहानाबाद में बढ़त बनाते हुए दिख रहे हैं एक लाक एक सथ जार कुछ भोट उने मिल चुके हैं जबकि इसी सीट पर सुरेंदर यादब को भी लगबग तीन सो कम भोट मिले हैं तो लगातार वहां पर टब फाइट है लेकिन अब चंद्रेश्वर प्रसाद चंद्रबंसी सीट पर आगे निकल रहे हैं और यह भी उस व नाली है सुरेंदर यादब इसीट पर पिछरते दिख रहे हैं और उनकुमार तो आप यह समझ लीजिए कि वह रेश से बाहर ही हैं उनको वोट अभी तक सिर्फ दस जार वोट आएं उनके खाते में तो भुम्यारों ने उन पर भरोसा नहीं जाता आया बिहार में जो सीट है इस सीट पर सबसे जादा नितीश कुमार पर भरोसा जता है नितीश कुमार ने जाती है एक्सपेरिमेंट किया चंदेश्वर प्रसाद चंदरबंसी को मीदवार बना दिया गया भुम्यार बाहुल जहानाबाद की सीट पर चंदेश्वर प्रसाद चंदरबंसी के कैंड बना ली है पहली बार सुबह से लेकर अभी तक की काउंटिंग में वहीं सुरिंद्रियादब आप पिछरते दिख रहे हैं और अरुन कुमार तो रेस से ही बाहर हो गए लाइब सिटीज आपको हर एक सीट का हाल बता रहा है कौन से सीट पर कौन आगे और कौन पीछे अब हम आपके लिए बिश्रिशन भी लेकर आएंगे सीनियर जर्नलिस्टों के साथ और बताएंगे कि ऐसा क्यों हुआ आप बने रहे हैं लाइब सिटीज के साथ अभी तक सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब करने और खबरों को डिटेल में पढ़ने के लिए लाइब सि पहले और सबसे विश्वस्निय धन्यवाद